Hey guys, welcome back to my channel. आज की जो रेसिपी है वो गाजर का हलवा है, जिसको मैं माइक्रोवेव में बनाऊंगी। ये देख सकते हैं कितना बढ़िया टेक्सचर आया है और कलर भी बहुत अच्छी आई है और ये बहुत ही जल्दी बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। यहाँ पर मैं फ्रेश गाजर ले ली हूँ, जिसको मैं अच्छे से धो ली हूँ। धोकर बस साइड्स को कट कर लूँगी। कट कर लेने के बाद मैं इसको अच्छे से ग्रेट कर लूँगी। एक एक करके सारे गाजर को मैं ग्रेट कर लूँगी। ग्रेट करने के बाद गाजर का जो वेट है वो 400 ग्राम है। मैं इसको एक माइक्रोवेव सेफ बॉल में डालूँगी। यहाँ मैं बोरोसिल का ले रही हूँ। फ्रेंड्स, आप भी प्लास्टिक ना यूज़ करें। यहाँ मैं गर्म दूध ले रही हूँ, आप नॉर्मल टेम्परेचर का भी ले सकते हैं। इसको मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ मैं मलाई डाल रही हूँ, मिल्क लेयर या छाली, ये ऑप्शनल है, चाहे तो आप डाल सकते हैं, चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं। मैं मलाई जो हूँ उसको फ्रीज़र में स्टोर करती हूँ, जिससे स्मेल ना आए, इसलिए ये मलाई जो है बहुत सख्त दिख रहा है, क्योंकि मैं जस्ट फ्रीज़र से बाहर निकाली हूँ। और अभी मैं इसको माइक्रोवेव में आठ से दस मिनट के लिए रख दूँगी कुक होने के लिए। आठ से दस मिनट के बाद गाजर जो है कुक होना शुरू हो गया है, पर मैं इसको एक बार चला लेती हूँ। चला लेने के बाद फिर से मैं इसको माइक्रोवेव में डाल दूँगी कुक होने के लिए। ये देखिए, कुक आठ मिनट के बाद वापस से दूध जो है सूखना शुरू हो गया है। मैं फिर से इसको एक बार मिक्स कर लेती हूँ। और यहाँ पे मैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ब्राउन शुगर डाल रही हूँ। फ्रेंड, आप कोई भी शुगर डाल सकते हो, वाइट शुगर, जैगरी, आप जो शुगर खाते हैं वो आप डाल दीजिए। और फिर से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेने के बाद मैं यहाँ पे क्रश इलायची डाल रही हूँ। इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद फिर से इसको माइक्रोवेव में मैं रखूँगी कुछ देर के लिए कुक होने के लिए। ये कुक हो जाने के बाद ऑलमोस्ट अच्छा टेक्सचर आ गया है, कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। आ, मिक्स एक बार मैं मिक्स कर लेती हूँ और फिर इसको साइड कर लेती हूँ थोड़ी देर के लिए। और मैं एक तड़का पैन में आ, क्रश किया हुआ ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। साथ ही मैं यहाँ पे दो चम्मच घी डालकर इसको मैं हल्का भूरा होने तक पका लूँगी, जिससे क्या है कि जब मैं इसको गा, गाजर के हलवा में डालूँगी तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। क्रंचीनेस ड्राई फ्रूट्स की जो टेस्ट आती है वो बहुत ही अच्छी आती है। फ्राइड काजू आलमंड्स रहेगी। मैं इसमें गाजर का हलवा में डालकर इसको बहुत अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी।
अब घी की भी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब मैं फिर से इसको एक या दो मिनट के लिए माइक्रोवेव में रख दूँगी, जिससे गाजर के अंदर सारा घी और ड्राई फ्रूट्स मिक्स हो जाए। ये देखिए, अब ये परफेक्ट है खाने के लिए। कलर, टेक्सचर सब कुछ बहुत अच्छा आ गया है। मैं एक बार फिर से मिक्स कर ले रही हूँ और एक बाउल में मैं इसको निकाल लूँगी। मैं एक छोटे बर्तन में इसको निकाल लेती हूँ। निकाल ली मैं और अब जो है थोड़े से क्रश ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ, जिससे मैं गार्निश करूँगी। यहाँ मैं आलमंड्स, कैश्यू नट्स ले रही हूँ। आप अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। ये देखिए, अब रेडी है परफेक्ट गाजर का हलवा। फ्रेंड्स, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। गैस पे तो आपने बहुत बार बनाया होगा, एक बार आप माइक्रोवेव में भी बना के देखिए, बहुत अच्छी आती है। अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.